આ પ્રોગ્રામના પ્રાયોજક છે નીલકંઠ પતંગ હોટલ.
નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે। અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ। આજે આપણી સાથે એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જેમના શબ્દોથી લોકો ક્યાંક પ્રભુ શરણને પામે છે। અનેકો સમસ્યાઓ લઈને લોકો તેમની પાસે આવે છે અને તેમના મૃદુ સ્વભાવ અને ખાસ કરીને એક અલગ વિઝનથી લોકોને જીવન કઈ રીતે જીવવું તેનો માર્ગ શીખવાડે છે, તેનો માર્ગ બતાવે છે। અનેકો વિટંબણાઓથી ઘેરાયેલો વ્યક્તિ જ્યારે કંટાળે છે ત્યારે વર્ષોથી આપણી ભારતીય પરંપરા પ્રમાણે તે શરણ લેતો હોય છે ધર્મનું। અને આવા જ એક ધર્મગુરુ, ખાસ કરીને ધર્મનો પ્રચાર પ્રસાર જેમનું એક મિશન રહ્યું છે, તેવા Sudhanshuji Maharaj આપણી સાથે છે। સુધાંશુજી, આપકા સ્વાગત है कार्यक्रम में। सबसे पहले तो ये पूछना चाहूंगा कि मैंने शुरू में बताया कि कई विटंबना लेके, कई मुश्किलियां, अपनी कई चिंताओं आपके सामने रख लेते हैं। कई बार होता है कि दुख से घिरे हुए लोगों के बीच में रहते रहते अपने आप को इतना प्रसन्न आप कैसे रख सकते हो? क्योंकि माहौल का एक फर्क पड़ता है, ओरा जो ट्रांसफर भी होती है, सब दुखी आत्माएं आपके पास आती है, इनके बीच में आपकी प्रसन्नता का राज क्या है सुधांशु जी?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आज के युग में परेशानियां मनुष्य की बड़ी हैं और परेशानियों के बहुत सारे कारण हैं। घर परिवार में तालमेल का ना होना, समाज में जो इस समय एक प्रतिस्पर्धा है बहुत बड़ी, उस प्रतिस्पर्धा के कारण लोग जो है ओछी राजनीति करके एक दूसरे को नीचे गिराते हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने के साथ साथ इस समय हर व्यक्ति की आवश्यकताएं बहुत बड़ी हैं, जिसके कारण परेशानियां व्यक्ति के साथ इतनी हो गई है कि बचपन से ही एक कंपटीशन में इंसान जी रहा है। तो ऐसे में मैं ये देखता हूँ कि शरीर की भी परेशानियां व्यक्ति की है, मानसिक परेशानियां हैं और साथ साथ पारिवारिक परेशानियां हैं। तो इन परेशानियों के कारण हर आदमी ये सोचता है कि हम कहीं ऐसी जगह जाएं जहां जाकर हम लोगों को कोई ऐसा संदेश मिल सके, समाधान मिल सके, जिससे हम अपनी समस्याओं को दूर कर सकें।
जी।
कोई भी धर्मगुरु किसी भी व्यक्ति को जब कोई संदेश देता है, वो हमेशा ये कोशिश करता है कि उसकी सोई हुई आंतरिक शक्तियों को जागृत किया जा सके, जिससे वो एक अच्छा योद्धा बनकर अपनी समस्याओं से लड़ सके। और हमेशा ये याद रखने की बात है कि किसी भी व्यक्ति की समस्या कितनी भी बड़ी हो, पर कोई भी समस्या इंसान से बड़ी नहीं होती। अगर इंसान मन से नहीं हारे तो समस्याओं को हारना पड़ता है। तो जब उस व्यक्ति को जागृत किया जाता है, निश्चित रूप से व्यक्ति अपनी समस्याओं के पार जा सकता है। हम लोग जब भी कोई व्यक्ति पास में आते हैं तो हम ये कोशिश करते हैं कि उसकी सोई हुई अग्नि को फिर से जागृत किया जाए, उसकी खोई हुई शांति को फिर से बहाल किया जाए, उसके अंदर के साहस को फिर से हम जागृत करें, उस व्यक्ति के अंदर का संतुलन फिर से बनाएं। तो इसलिए हम लोग, जैसे एक डॉक्टर अपना कार्य करता है और डॉक्टर पेशेंट को देखकर दुखी हो सकता है, लेकिन फिर भी डॉक्टर को हमेशा इस बात का ध्यान रहता है कि हमारा काम सिर्फ चिकित्सा है और हमारा काम उसे हिम्मत देने का है। और इस तरह स्वयं का संतुलन तो बनाते ही हैं, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि हर व्यक्ति को खुशी ऊपर वाले से जुड़ने से, मतलब परमात्मा से जुड़ने से अंदर शांति और शक्ति आती है। हमारी भी जो शक्ति प्रसन्नता है वो उसकी कृपा और उसके आशीर्वाद से है। उस शक्ति के कारण ही हम अपने आप को शांत कर पाते हैं, प्रसन्न रख पाते हैं। जबकि इस दुनिया में कोई भी जिएगा उसे अनेक अनेक परिस्थितियों का सामना तो करना ही पड़ेगा।
Sudhanshu जी, आपने बताया कि लोगों की परेशानियां किस वजह से है, लेकिन क्या आप मानते हैं कि सिर्फ किसी संत के समागम से इस परेशानी का हल निकल सकता है? इंसान बहुत सारी अपेक्षा लेके संतों के पास आता है, कई एक बहुत ही बड़ा एक वर्ग है, लाखों चाहक है आपके, लाखों लोग मानने वाले हैं। आप मानते हो कि क्या सिर्फ संत समागम से ही इसका रास्ता निकल सकता है?
ऐसा है, देखिए, किसी भी संत के पास जाने से उनके द्वारा दी गई विचार शक्ति से व्यक्ति को अपनी समस्याओं से लड़ने की ताकत आती है। क्योंकि आज हम जिस युग में जी रहे हैं, आज भी अतीत काल में भी जो कुछ घटा है, आज जो घट रहा है और आने वाले समय में जो भी कुछ घटेगा, व्यक्ति की अपनी अंदर की जो क्षमताएं होती हैं, अगर वो विकसित हैं तो समस्याओं का सामना कर सकेगा। विचार बहुत बड़ी शक्ति है। विचारों को जितना हम परिमार्जित कर सकेंगे उतना समस्याओं से लड़ने में समर्थ हो सकेंगे। कोई महान पुरुष अपनी तरफ से आशीर्वाद देंगे या मंगल कामना करेंगे, प्रार्थना करेंगे, वो एक अलग चीज़ है।
किसी भी संत पुरुष के साथ में बैठने के बाद वो अपनी आध्यात्मिक दृष्टि, आध्यात्मिक विचारधारा, आधुनिक समय में किए जा रही खोजों को ध्यान में रखकर प्राचीन और अर्वाचीन ज्ञान का सामंजस्य बैठाकर इस समय का जो वो समाधान देता है, ये समाधान ऐसा नहीं है कि किसी खास समस्या के लिए वो कहेगा, वो उस चीज़ के लिए बताता है जिसके कारण हम समस्याओं से लड़ने के लिए अपने आप को तैयार कर पाते हैं। जैसे हम लोग जो निर्णय लेते हैं जीवन में, डिसीजन लेते हैं, उसी के अनुरूप अनुरूप हमें आने वाले समय में हमारा
परिणाम भी मिलता है उस हिसाब से।
उस जो भी निर्णय लेते हैं उसी के अनुसार परिणाम भी हैं, उसी के अनुसार सुख दुख भी हैं। जो कुछ आप आज हम भोग रहे हैं पिछले निर्णय के कारण था। पिछला डिसीजन अगर हमारा गलत था तो आज हम दुख भोग रहे हैं, अगर आज हमारा पिछला डिसीजन ठीक था तो आज हम सुख भोग रहे हैं। वो डिसीजन लेने के लिए हमारी बुद्धि काम करती है। बुद्धि अगर अशांत है तो डिसीजन आप ठीक नहीं ले सकेंगे। तो इसलिए हम ये कोशिश करते हैं कि व्यक्ति की मानसिक शांति बनाए रखने के लिए उसे उपचार और उपाय ये बताएंगे। हम उसे ये कहेंगे कि साहस, जोखिम लेने का साहस, समस्याओं से लड़ने का साहस जब आपके अंदर होगा तो ही आप जीत पाएंगे, नहीं तो चिंताएं दीमक बनकर आपको खराब कर सकती।
सुधांशु जी, यहाँ यहाँ पूछना चाहूंगा कि एक ब्रिज बनते हो आप, जो कई ऐसी चीज है जो बरसों से, करीबन हजारों सालों से हमारी इस संस्कृति को कई बातें ऐसी मिली है जो लोगों तक नहीं पहुंची है, जो आपके जरिए लोगों तक पहुंचती है। लेकिन मेरा सीधा सवाल है, जनता में खास करके जो मैं अगर प्रॉपर उसका टर्मिनोलॉजी यूज करूं तो जो भी भक्तजन आते हैं, जब तक वो पंडाल में बैठे होते हैं तब तक बहुत अच्छी तरह से वो ग्रहण करते हैं और एक ठान लेते हैं कि यस, सुधांशु जी ने जो बताया मैं कल से इसको इंप्लीमेंट करूंगा अपनी रूटीन लाइफ में। ऐसे कैसे भक्त मिले, कितने भक्त मिले जो कि सुधांशु जी की बात को आज की तारीख में उस दिन से लेकर फॉलो कर रहे हैं? कहीं उनकी विचारधारा पंडाल से बाहर निकल के बदल जाती और शायद इसी वजह से वो लोग रास्ता भी बदल देते। आज सुधांशु जी के पास आए, कल और कोई जी से मिले, परसों और कोई जी से मिले। कहीं आदमी की वो अक्षमता है वो प्राप्त करने की, या तो वो स्वामी जी जिनके पंडाल में वो बैठा है वो कहीं उतना पकड़ नहीं पाते।
नहीं, वो किसी के पास भी जाएं, लेकिन सबसे पहले, क्योंकि एक सवाल में आपने तीन सवाल किए हैं, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि जितने लोग हमारे पास आते हैं, सत्संग को सुना, विचारधारा को सुना, दवाई अंदर जाने के बाद वो अपना काम तो करेगी, कितना कर पाएगी ये अलग बात है। पुरानी आदतों से आदमी इतना ज़्यादा जकड़ा हुआ होता है कि उसके संकल्प कर लेने के बाद भी, निश्चय कर लेने के बाद भी पुरानी आदतों के कारण व्यक्ति फिर वहीं लौट आता है, जैसे एडिक्ट व्यक्ति होता है। इसी तरह से हम लोग भी जो प्रयास करते हैं वो विचार दे रहे हैं, लेकिन पुरानी आदतें उनको जकड़ती हैं। लेकिन फिर भी एक चमत्कारी बात होती है, आदमी निश्चय करते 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 एक क्षण जीवन का वो आता है जहाँ से व्यक्ति के जीवन में टर्निंग पॉइंट शुरू होता है, जहाँ से वो निश्चय करता है कि जो अब तक हो चुका था हो चुका, अब नई ज़िंदगी शुरू होगी। और उसके बाद उसके अंदर चेंज आता है। और जब वो चेंज आता है, ऐसे सैकड़ों सैकड़ों लोग हम लोगों को मिलते हैं जो ये कहते हैं कि हम बहुत गुस्से में रहते थे, हम जिद्दी थे, कोई कहते हैं हमने कई सारी गलत चीज़ें पाल रखी थी, तो हमारे अंदर परिवर्तन शुरू हुआ। कोई कहता है हम अपनी सेहत के बारे में अलर्ट हुए, कोई कहते हैं हम अपने परिवार के लिए समय ज़्यादा दे रहे हैं, क्योंकि अब तक मैं टीवी के आगे ज़्यादा देर बैठता था, तीन घंटे तक,
अब बीवी के आगे बैठता हूँ।
अब तीस मिनट कम से कम अपने बच्चों को तो देता हूँ, पहले तीस मिनट भी बच्चों को नहीं देता था। अब टीवी कम हो रहा है, पत्नी के साथ, परिवार के साथ बैठता हूँ, समय देता हूँ, खुद के साथ बैठता हूँ, अपने भगवान के लिए समय देता हूँ कि जिससे मेरे मन की शांति बढ़ी है और दूसरों को समझने के लिए मैं समर्थ हुआ हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
सुधांशु जी, यहाँ यहाँ एक एक सवाल पूछूंगा। यही सवाल मैंने इससे पहले भी इसी कार्यक्रम में एक अलग धर्म के एक विचार विस्तार के जो कार्य करते थे उन्हीं को पूछा था। एक वक्त था जब आप जैसे जो सही राह दिखाने वाले लोग हैं वो लोग टीवी को बहुत क्रिटिसाइज करते थे, लेकिन जब से उनका शो टीवी में शुरू हो गया अब कहते हैं कि टीवी देखिए लेकिन हमारा कार्यक्रम देखिए। टीवी टीवी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, कितना आक्रमण है ये?
आक्रमण की बात मैं बाद में कहूँगा, उससे पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि बांस से बांसुरी भी बनती है और लाठी भी बनती है। मैं तो टीवी चैनल के माध्यम से टीवी चैनल को, इस बांस को बांसुरी बनाने की चेष्टा कर रहा हूँ।
लेकिन बांसुरी में जब अपना सुर बजे तो बांसुरी ठीक है,
कोई भी स्वर बजता हो, बांसुरी बांसुरी है, कर्णप्रिय हो, हृदय को ग्राह्य हो और प्रेरणा देता हो, शक्ति देता हो।
लेकिन कर्णप्रिय होना चाहिए।
ये ना कि हमको डरपोक बना दे और इतना डरपोक बना दे कि धर्म जो है हमें जगाने के बजाय हमें सुलाने वाला बन जाए। मैं उसका पक्षधर हूँ। दूसरी बात यह है कि आकाश मार्ग से, टीवी के माध्यम से भी बहुत बड़ा हमला भारतीय संस्कृति पर हो रहा है और अब संस्कृति का प्रसार भी हो रहा है, क्योंकि वही बेचा जा रहा है जिसको लोग चाह रहे हैं। क्यों चाह रहे हैं लोग? क्योंकि गलत चीज़ों का प्रचलन करने के बाद लोगों को उसका एडिक्ट बना दिया गया है। अगर अच्छी चीज़ों का प्रचार प्रसार होगा तो इस युग में भारत सारे संसार को शांति का संदेश दे सकता है, क्योंकि दुनिया बारूद के ढेर पर बैठी।
યહાં રોકूंगा, વક્ત હુએ છોટે સે બ્રેક કા। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો। વિરામ બાદ વાતો ચાલુ રાખીશું Sudhanshuji Maharaj સાથે। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। સુધાંશુજી, हिंदुस्तान में धर्म के बारे में जितने मुंह उतनी बातें, कहीं आपको लगता है कि लोग भटक रहे अलग अलग सुरों से? जैसे कि एक बंदा धर्म को अपने हिसाब से उसका आकलन करता है, कोई दूसरा बंदा उसको अपने हिसाब से आकलन करता है। कहीं ये ज्यादा मुंह होने की वजह से लोग व्यथित हो गए। कौन सच्चा, क्या ये मार्ग सच्चा, क्या ये मार्ग सच्चा? उसी में शायद हमारी इतनी बड़ी जनशक्ति, जो कि शायद पहले कहीं इसको प्रॉब्लम माना जाता था, लेकिन आज की तारीख में we are saying proudly कि हमारे पास इतना बड़ा युवा धन है जो विश्व में किसी देश के पास नहीं है। इस वक्त ज्यादा जिम्मेदारी क्या ऐसे सही विचारों का प्रसार करने वाले लोगों पर आती है कि वो बटे नहीं, मार्ग एक ही दिखे उनको और उसी मार्ग पर इस देश का भी विकास हो और आ, खास करके धर्म का भी विकास हो। कहीं बटते हैं, मानते हैं आप?
आ, मैं ये कहना चाहूँगा, वेद, उपनिषद, गीता, रामायण आदि जो हमारे पवित्र ग्रंथ हैं, जिन पर लाखों करोड़ों लोगों की आस्थाएं रही हैं, उनके माध्यम से दिया गया ज्ञान आज भी उसकी आवश्यकता है और आने वाले समय भी उसकी आवश्यकता होगी। हिमालय हिंदुस्तान में नहीं, विश्व में एक है, गंगा भी एक है, ऐसे गीता भी संसार में एक है और उसका पहले भी उतना ही औचित्य था, आज भी है और आगे भी रहेगा। यदि हम इन ग्रंथों को माध्यम बनाकर और इसके पवित्र ज्ञान को दुनिया को दें, तो जो उपनिषद शोपेनहावर जैसे जर्मन स्कॉलर को या फिलोसफर को नाचने पर मजबूर कर सकते हैं, आनंदित होने के लिए मजबूर कर सकते हैं, तो इस सारी दुनिया को वो आनंदित कर सकते हैं। भारत का शांति का संदेश पूरी दुनिया के लिए आवश्यक है। तो हमारे ग्रंथों में कमी नहीं है, हमारी विचारधारा में कमी नहीं है। मैं मानता हूं कि बहुत लोग जो शास्त्रों के वेद, उपनिषद, गीता, रामायण के जानकार नहीं हैं, बरगलाने की चेष्टा जो कर रहे हैं वो भी कुछ लोग हैं। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि अगर कोई भी व्यक्ति कहीं भी जाकर कुछ सुनना चाहता है, जानना चाहता है, इसीलिए क्योंकि वहाँ जाने से उसको शांति मिलती है। और अशांत दुनिया शांति की जगह खोजती फिर रही है और आज इसकी आवश्यकता भी इतनी है। आप ये देखिए कि हिंदुस्तान में सेवा के कार्य करने वाले जितने धार्मिक संस्थान हैं, उन लोगों ने अपने महान उदाहरण प्रस्तुत किए हैं। अमेरिका में, यूरोप में अगर दुर्घटना हो जाए तो वहाँ का नागरिक सिर्फ गवर्नमेंट को सूचना देता है, इसके सिवा कुछ नहीं करता। हिंदुस्तान में दुर्घटना हो जाती है तो यहाँ का गरीब से गरीब आदमी भी सबसे पहले सेवा करने पहुँचता है, गवर्नमेंट को सूचना देने के बाद भी गवर्नमेंट बाद में पहुँचती है।
सो सही में मानव धर्म का पालन इस देश में आप देखते हैं कि एक इंसान दूसरे इंसान की मदद के लिए बना हुआ है।
हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो जो नागरिक सेवा करने आ रहा है, क्यों आ रहा है? कर्तव्य बताया गया इसलिए नहीं, क्योंकि उसको धर्म सिखाने वालों ने ये सिखाया है कि दुखी की सेवा करना ही सबसे बड़ा धर्म है। इसलिए यहाँ के लोग जितनी सेवा कर रहे हैं, इतनी कहीं दुनिया में उदाहरण नहीं है।
ओके ओके यहाँ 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 एक सवाल और पूछना चाहूंगा। जिस तरह से मैंने बताया कि एक अपने सुर में उस धर्म की बात है, अलग अलग लोग जो विचारक हैं, जो सही में जिन्होंने अभ्यास किया है हिंदू धर्म का, क्या क्या होना चाहिए मानव धर्म, क्या होना चाहिए राजधर्म, ये सब बताते हैं संतों की वाणी से। कई लोग उसका आचरण भी करते हैं, लेकिन सुधांशु जी कहीं आपको लगता है, ये मुझे स्पष्ट, क्योंकि मुझे मालूम है आप स्पष्ट वक्ता है, धर्मगुरु की परिभाषा जो है वो आज कहीं बदल गई है, वो वर्ग गुरु बन गए। जैसे कि एक जो अगर ऐसा धार्मिक प्रचार प्रसार करने वाला अगर कोई संत है तो कोई एक स्पेसिफिक वर्ग के फॉलोअर उनके पास है। सर्वमान्य, सभी लोगों को जो स्वीकार्य हो, ऐसी अभी भी खोज है। वर्ग गुरु बन गए हैं धर्म गुरु की जगह, लगता है आपको?
हाँ भट्ट जी, आपकी बात को मैं बहुत मान देता हूँ कि ऐसी स्थिति है, लेकिन फिर भी मैं ये बात कहूँगा कि बहुत सारे गिलासों में रखा हुआ पानी एक ही है, वो देखने में अलग अलग लग रहा है। जो शांति दे सकता है, चैन दे सकता है, आपको चैन की नींद सोने के लिए मजबूर करता है और आपके घर में प्यार का रस घोलता है, और जो आपको जीने के लिए मजबूर करता है, कायरता से हटाकर वीरता जगा देता है, जो आपके अंदर प्रसन्नता को जगाने के साथ साथ में दूसरों की भी सहायता करने के लिए मजबूर करता है, वो संदेश धर्म का जहाँ से भी मिल रहा है, जैसे भी मिल रहा है, वो बात एक ही है, एक ही पानी है जो अलग अलग गिलासों में दिखाई देता है। इसलिए उससे हमें घबराना नहीं चाहिए, संदेश एक ही है।
Sudhanshu ji, आ, क्या आप मानते हैं कि अगेन ये एक सवाल जो बार बार हम पूछते हैं लोगों से, लोग बार बार कोसते हैं कि हिंदुस्तान की युवा शक्ति विदेशी आक्रमण से कहीं चलित हो गई है, आप क्या मानते हैं युवा शक्ति के बारे में?
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि युवा शक्ति धर्म की तरफ बहुत तेज़ी से आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ वो भी हैं, जैसे बड़े नगरों की जो हमारी युवा शक्ति है वो धर्म की तरफ चल रही है। छोटे नगरों में अभी जो है पाश्चात्य संस्कृति अपना प्रभाव जमा रही है। वहाँ जाने के बाद वो गेंद टकरा कर के दीवार से फिर वापस लौटेगी। और यूरोप अमेरिका के युवा भारत की संस्कृति से प्रभावित हो रहे हैं। मैं जब अमेरिका में पहली बार गया तो मुझसे ये प्रश्न किया वॉइस ऑफ अमेरिका के एक प्रतिनिधि ने कि ये बताइए कि भारत अमेरिका को क्या दे सकता है।
ओके।
तो मैंने उनसे कहा कि पहला सवाल मैं करना चाहता हूं कि अमेरिका का ऐसा क्या खो गया जो भारत दे सकता है।
ओके,
उन्होंने कहा आप बताइए क्या खो गया। मैंने कहा अमेरिका की मन की शांति, चैन की नींद खो गई है, आनंद खो गया है, उमंग खो गई है। उसको केवल हिंदुस्तान का धर्म दे सकता है, हिंदुस्तान का ध्यान दे सकता है, और वो भारत ही उसे वापस कर सकता है, बल्कि दुनिया में कोई उसको वापस नहीं कर पाएगा। तो उन्होंने जो इंटरव्यू बीस मिनट का था उसे चालीस मिनट का किया। इसलिए वहाँ के लोग इधर दौड़ रहे हैं, इधर वाले लोग प्रभावित हो रहे हैं, लेकिन इंटरनेट के जरिए से और भी बहुत सारे माध्यम से कुछ एक दिग्भ्रमित करने की और युवा या टीन एजर्स के मन को विकृत करने की कुछ चालें कहीं से हो रही हैं, जिस पर हमें सजग होकर कदम उठाने पड़ेंगे कि हमारी जो युवा शक्ति है वो कहीं खो ना जाए, क्योंकि जब जोश होता है तो होश की बहुत आवश्यकता होती है, और जब होश आती है तो जोश खत्म हो चुका होता है। मैं चाहता हूं कि इस जोश को होश मिल जाए तो कल्याण हो सकता है।
यहाँ अगेन फिर से एक बार रोकूंगा, वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, નાનકડા વિરામ બાદ ફરી વાત કરીશું Sudhanshuji Maharaj સાથે। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। Sudhanshuji, विदेश प्रवास, हिंदुस्तान में भी कई शहरों कई नगरों में आपका प्रवास और अस्खलित वाणी, और वाणी भी ऐसी कि शायद अगर किसी ने अहमदाबाद में आपको सुना है तो शायद लखनऊ में नए सोच आपसे मिलेगी, मुंबई में सुनेंगे और कुछ नया मिलेगा। आ, भगवान की एक असीम कृपा तो होगी ही, क्योंकि ज्ञानी लोगों को भी कहीं वो वक्तव्य कला नहीं मिलती है। लोग ज्ञानी होते, लेकिन अपनी सोच एक अच्छे टोन में, अच्छे वे में लोगों को प्रेजेंट करना, ये भी एक स्पेशल आर्ट होता है और वो एक गॉड गिफ्ट होता है। अच्छी ऑरेटरी लेकिन ज्ञान भी ना हो, ऐसा भी कहीं पे देखा गया। लेकिन बिल्कुल एक Sudhanshuji Maharaj को देखने से एक सौम्यता, एक अच्छे शब्दों की अपेक्षा और कुछ नई सोच की अपेक्षा लोग रखते हैं। ये नई नई सोच वांचन से ही आती होगी, रीडिंग से। सुधांशु जी रीडिंग में क्या प्रीफर करते हैं, रेगुलर रूटीन क्या रहता है, क्योंकि बहुत लोग जानना चाहेंगे। एक तो आपकी फिटनेस, it's again कई लोग चाहते कि ये तेज जो है सब लोगों को मिले। क्या टिप्स देना चाहेंगे, रूटीन लाइफ क्या रहती है आपकी, सुबह से लेके शाम तक भक्तों को आशीर्वाद देने से बीच में जो वक्त मिलता है कैसे गुजारते हैं आप?
देखिए, मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रत्येक व्यक्ति को अगर अपना प्रभात का समय वो मधुर, शांत, शालीन बना सकता है तो उसका सारा दिन बहुत अच्छा बीतेगा। जिस समय आसमान में थोड़ी सी लाली आई हुई हो और थोड़े थोड़े फूल खिलने के लिए तैयार हो रहे हों और थोड़ी थोड़ी ठंडी हवा चल रही हो और उस समय पूरी दुनिया आलस्य में सोई हुई हो, उस समय कोई साधक जाग कर के भगवान के साथ अपने आप को, अपने हृदय को जोड़ने की चेष्टा करता है, उस समय जो उसकी एकाग्रता से तान जुड़ती है वहाँ से, परमेश्वर से, उस समय बहुत कुछ चीज़ें आपको मिलती हैं। उस समय अगर आप सेहत मांगते हैं, आपको स्वास्थ्य भी मिलेगा, मानसिक शांति मिलेगी, कुछ नई नई खोजें भी आप करने में समर्थ हो सकेंगे। प्रभात का समय जितना शांत बनाएं, मधुर बनाएं और सुबह की शुरुआत चीखने चिल्लाने से करने के बजाय संतुलन से करें और पवित्र मंत्र ध्वनियों से यदि आप करते हैं तो शक्ति आती है। वो मैं भी चेष्टा करता हूँ। दूसरी बात यह है कि सुबह जैसे आपकी किताब में कोई गुलाब का फूल रख दिया जाए तो सारा दिन पन्नों में उसकी महक बनी रहती है, ऐसे ही आपके मस्तिष्क में यदि विचारों की पवित्रता बनाने के लिए आप किसी अच्छे ग्रंथ को पढ़ते हैं, चाहे वो प्राचीन है या अर्वाचीन है, वो विज्ञान सम्मत है या फिर वो मनोविज्ञान सम्मत है, कुछ भी अच्छा पढ़ना चाहिए। उस पढ़ने से आपको एक नई प्रेरणा शक्ति मिलती है। अपने पैसे जो आप खर्च करते हैं और सारी चीज़ों के साथ थोड़ी अच्छी किताबों के लिए भी खर्च करना चाहिए। तो मेरे पास अच्छी लाइब्रेरी है और दुनिया भर में जो भी नए से नई खोज और नया चिंतन और नया लेखन होता है, मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि मैं उस मस्तिष्क से जुड़ सकूँ।
उसी के साथ मैं ये भी प्रयास करता हूँ कि प्रकृति के बीच कहीं कोई ऐसा सुंदर स्थान हो जहाँ मैं परमात्मा की उस दृश्य से लेकर के उसकी चित्रकारिता को देख सकूं, तो उस समय मैं वहाँ बैठने की चेष्टा करता हूँ। और ये भी प्रयास मेरा होता, थोड़ा ध्यान, थोड़ा प्राणायाम और थोड़ा आत्मचिंतन।
Sudhanshu जी, एक बात हिंदुस्तान के करोड़ों लोग बरसों से बातें करते, बातों में भी ये बात आती रहती है कि जो संत होता है संसारी होना चाहिए या संसार छोड़ देना चाहिए, क्योंकि इसमें भी अलग मत मतांतर है। कई लोग कहते हैं कि संसार में रह के संसारिक जीवन जीते हुए वो कभी बोध नहीं दे सकते। कई लोग क्या कहना है कि जो संसार में रहेगा वही तो उनके प्रॉब्लम समझेगा और तभी जाके उसमें से एक विशेष ज्ञान के साथ वो कहीं उकेल देगा। आप क्या मानते हैं कि संसारी रह के आदमी संत बन सकता है या संसार छोड़ने से ही वो ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो सकता है?
दो तरह के मार्ग अपने देश में रहे हैं, एक निवृत्ति पंथ और एक प्रवृत्ति पंथ। जो निवृत्ति पंथ है वो संसार से ऊपर उठ करके अपनी साधना अलग से करते रहे। प्रवृत्ति पंथ के संतों ने संसार के बीच से होकर, गृहस्थ होकर, इस दुनिया के बीच रहकर अपनी साधना को ऊपर उठाया। ऋषियों की परंपरा इस तरह की भी रही है, वो गृहस्थ संत भी थे, गृहस्थ ऋषि भी थे और वे भी थे जो पूरी तरह से विरक्त थे। वो परंपरा इस देश में चली आ रही है। लेकिन ये बात बिल्कुल उसी तरह से है कि जैसे यशोधरा ने महात्मा बुद्ध से प्रश्न किया था कि आप महल छोड़कर गए तो जिसे खोजने के लिए गए थे क्या वो मिला जंगल में? तो बुद्ध ने कहा हाँ मिला। तो यशोधरा ने पूछा कि जिस ईश्वर की खोज में आप वहाँ गए थे, जंगल में जाके मिल गया, क्या वो घर में भी मिल सकता था या घर में मिल सकता है? तो बुद्ध ने कहा घर में भी मिल सकता है। तो यशोधरा ने पूछा फिर आप घर छोड़कर क्यों गए? बोले जंगल में जाकर के मुझे पता लगा कि घर में भी मिल सकता। तो अलग अलग तरीके से, मतलब जो घर को भी मैं हमेशा कहा करता हूँ कि आपका टेरेस या आपकी बालकनी, आपकी छत, उसमें एक छोटी सी झोंपड़ी, एक कुटिया ऐसी ज़रूर होनी चाहिए कि आप जहाँ शांत होकर एकांत में बिल्कुल मौन रहकर अंतर में उस परमेश्वर की आवाज़ को सुन सकें, चिंतन करते हुए अपने आने वाले समय की रूपरेखा बना सकें।
लेकिन सुधांशु जी, यहाँ यहाँ एक और सीधा सवाल पूछने का जी करता है, सब लोग भी चाहेंगे कि ये सवाल मैं आपको पूछूं कि कहीं ऐसा नहीं हो गया कि राजनीतिज्ञ धर्म गुरुओं का अपनों में अपने फायदे के लिए बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल करके जाते हैं?
दोनों तरफ गड़बड़ हुई है। राजनेता, क्योंकि धर्म में राजनीति जाएगी तो सुधार हो सकता है। धर्म जो है, धर्म अगर राजनीति में जाएगा तो राजनीति का सुधार हो सकता है, लेकिन धार्मिक स्थलों में राजनीति चली जाएगी तो सुधार होने के बजाय विकृति शुरू हो जाएगी। इसलिए सावधानी तो बरतनी पड़ेगी।
ओके, और एक अंतिम सवाल, क्या आपकी शुभकामनाएं हमारे इस व्यूअर के लिए? आप क्या चाहते हैं, क्या क्या किस तरीके से इस देश को फिर से एक बार विश्व में, जो कि बहुत अलग अलग क्षेत्रों में इस देश ने अपना नाम प्रस्तावित किया है, और भी अभी आपको क्या कमी लगती है कि इस चीज को सुधार करने से इस देश को फिर से एक बार सर्वोपरि देश का सम्मान भारत देश को मिले, क्या कहना चाहिए?
देखिए, वीरता में हम लोग किसी से कम नहीं हैं। ज्ञान विज्ञान में हम लोग सबसे ऊपर हैं। भारत का कितना प्रतिशत समझिए, बारह प्रतिशत वैज्ञानिक हिंदुस्तान के अमेरिका में हैं। हम लोग ज्ञान में, विज्ञान में, वीरता में, सब चीज़ों में आगे हैं। हमारा देश अगर कहीं पीछे जा रहा है तो एक तो भ्रष्टाचार के कारण हम लोग पीछे जा रहे हैं, दूसरा जो है देशभक्ति का जज्बा जैसे हमारे अंदर था वो फिर से उभरना चाहिए। हमारे युवा वर्ग को नैतिकता की तरफ ले जाकर फिर से उसे सुदृढ़ करने की और दिशा देने की आवश्यकता है। जबकि हमारा युवा, मैं कहूँगा पूरे विश्व में सबसे अच्छा युवा अगर कहीं का है तो हिंदुस्तान का है। यहाँ नैतिकता और सब देशों से कहीं अधिक है, लेकिन फिर भी हमें कहीं ना कहीं देशभक्ति का पाठ सीखना होगा जापान, इजराइल जैसे देशों से। उनकी भावनाएं, उनका ढंग अलग है। आर्थिक स्थिति में जिस तरह से उद्दाम और शिखर पर पहुंचने की चाह चाइना की है, वो प्रेरणाएं हमें लेनी चाहिए। बहुत कुछ हमें प्रेरणा लेनी होगी। लेकिन व्यक्तिगत रूप से मैं हर व्यक्ति को ये कहूँगा, आज से दस हज़ार साल पहले उद्दालक ऋषि ने जनक के दरबार में एक वाक्य कहा था कि राजन, मैं सबके लिए एक संदेश देना चाहता हूँ कि हर दिन इस तरह बिताओ कि रात को चैन की नींद सो सको, और हर रात इस तरह बिताओ कि जागो तो चेहरे पर ताजगी हो, जवानी को इस तरह बिताओ कि बुढ़ापे में पछताना ना पड़े, और बुढ़ापे को इस तरह बिताओ कि किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े।
Thank you very much Sudhanshu ji, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। દર્શક મિત્રો, આ હતી મુલાકાત Sudhanshuji Maharaj સાથેની. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. Thank you very much, thanks a lot.
धन्यवाद।